चित्रा अनुराग को हैरानी के साथ देखते हुबे मन में सोचने लग जाती है। चित्रा को अपनी तरफ खीचने में वो दर्मिका को चित्रा को उसकी तरफ खीचने ही नहीं दे रहा था। और अपनी पूरी जान के साथ उस बेडी के एक हिस्से पर दे मारता है। जैसे ही वो पत्थर उस बेडी पर पढ़ता है, वो बेडी तूट जाती है। चित्रा फिर ये देखकर शौक्ट हो जाती है कि आखिर अनुराग की सिर्फ एक वार से ही वो बेड़ी कैसे तूट गई थी। अनुराग हरवडाहट के साथ चित्रा से कहता है। उठिये और भागये चित्रा जी। इतना कहकर अनुराग फिर चित्रा का हाथ बगड़ता है। अपने कंदों का साहरा देते हुए उसे उठाता है और उसके साथ भागने लग जाता है। दर्मीका वहीं खड़ी रहती है और गुस्से के साथ उन दोनों को घूरते रहती है। दर्मिका गुस्ते से अपनी मुठी भीचते हुए कहती है अनुराग और चित्रा एक बार फिर भागने लग जाते हैं इस बार भी दर्मिका उन दोनों का पीछा नहीं कर रही थी वो वहीं पर खड़ी हुई थी वो दोनों अपनी पूरी जान लगा कर भागी रहे थे कि तभी चित्रा का पैर फिसल जाता है और वो धड़ाम से गिर जाती है जैसे ही चित्रा गिरती है वो कसकर चीगती है आँ अनुराग ची इस बार नीचे गिरने की कारण चित्रा के पैर में अंदरोनी चोट लग गई थी जिस कारण वो उठ तक नहीं पारी थी अनुराग वापस से चित्रा के पास बैठता है और उसे उठाने की कोशिश करने लग जाता है पर चित्रा लाग कोशिश करने के बाद भी उट नहीं पा रही थी उन दोनों के पीछे ही दर्मिका खड़ी हुई थी जो उनकी तरफ गुस्से के साथ अपनी कदम बढ़ा रही थी दर्मिका गुस्से के साथ कहती है इतना कहकर दर्मिका अपनी डरावनी आवाज में हसने लग जाती है चित्रा घबराते हुए अनुराग से कहती है अनुराग जी आप यहां से चले जाएए मेरी जान की फिक्रम मत कीजिए अपनी जान बचाईए अनुराग नाम में अपना सिर हिलाते हुए तुरंद पलट कर कहता है नहीं चित्रा जी मैं आपको यहां पर इस तरह अकेले छोड़ कर नहीं जा सकता चित्रा पलट कर कहती है नहीं अनुराग जी आप जाएए मैंने कहा ना आप अपनी जान बचाईए अनुराग चित्रा की आँखों में देखते हुए कहता है अपने ही तो जान बचा रहा हूँ चित्रा जी आपसे ही तो मेरी जिंदगी है अगर मेरी जान ही नहीं रहेगी तो फिर ये जिंदगी कैसी अनुराग फिर एक बार अपने हाथ में चित्रा का हाथ थामते हुए कहता है मैं आपका साथ मरते दम तक नहीं छोड़ूगा चित्रा जी अगर मौद भी आपके पास भढ़केगी तो उसके सामने मैं आकर खड़ा हो जाओंगा अनुराग के दिल में अपने लिए इतना प्यार देख कर चित्रा की आँखे भराती है उसे अपने आप पर घ्रना आने लग जाती है कि यह वो अनुराग जो उसके लिए अपनी जान देने के लिए तयार हो गया था एक पल के लिए भी उसका साथ नहीं छोड़ रहा था वो उसी अनुराग पर शक कर रही थी कि वो कभी भी बदल सकता है और भक्षानर बन सकता है चित्रा पलट कर अनुराग से कुछ कहने वाली थी कि तभी दर्मिका उन दोनों के पास पहुँच जाती है दर्मिका अनुराग को घूरते हुए कहती है तू बचाएगा इसे वहले तू अपने आपको तो बचा ले जब अनुराग अपनी नज़रे सामने करता है तो देखता है कि दर्मिका उसके पास पहुँच गई थी एकदम से दर्मिका को अपने इतने करीब देखकर अनुराग घबरा जाता है और जैसे वो पीछे अटता है उसके पैर लड़ खड़ा जाते है वो धड़ाम से नीचे गिर जाता है अनुराग कई और नहीं बल्कि चित्रा के एकदम जस्ट बगल में गिरा था दर्मिका अनुराग को देखते हुए कहती है पहले तेरा यौवन जीन कर तुझे मारूंगी उसके बाद इस चित्रा को दर्मिका की बाद सुनकर अनुराग घबरा जाता है उसके समझ नहीं आता है कि वो क्या करे चित्रा भी बहुत जादा डर गए थी दर्मिका अनुराग को गुस्से के साथ घूरी रही थी कि तभी दर्मिका का बदन काला पढ़ने लग जाता है उसके हाथ पैर चेहरे को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे उसकी चमरी सरने लग गई हो दर्मिका अपने पूरे बदन को ही एक काली परचाई में बदल रही थी और जैसे उसकी काली परचाई अनुराग के बदन पर गिरने शुरू होती अनुराग का यौवन और जान दर्मिका को मिलना शुरू हो जाती दर्मिका के कमर की नीचे तक का हिस्सा काली परचाई के रूप में बदल गया था उसका नीचे का बदन पूरी तरह काला पड़ गया था अचानक से आसपास एक अजीब सी बद्बू फैलने लग जाती है किसी लाश के सरने की बद्बू वो बद्बू इतनी जादा भयानक थी कि अनुराग से वो बद्बू सहन ही नहीं हो रही थी उस गंद के कारण अनुराग का दम खुटने लग जया था अभी दर्मिका का बदन नीचे से लेकर उसकी गरदन तक काला पड़ा ही था कि वो गंद अनुराग से सहन नहीं होती है और वो बेहोश हो जाता है वो अपनी आखे बंद कर लेता है जैसे अनुराग की आखे बंद होती है चित्रा घबरा जाती है उसे लगने लगता है जैसे अनुराग को कुछ हो न गया हो चित्रा लेटे हुए ही अनुराग को अपने एक हाथ से हिलाते हुए उठाने की कोशिश करते हुए कहती है अनुराग जी, अनुराग जी उठी अनुराग जी, ये क्या हो गया है आपको उठी है अनुराग बेहोश ही पड़ा रहता है उसके हाथ पैर में ज़रा सब भी मूवमेट नहीं होता है चित्रा की आँखे नम होने लग जाती है वो बार-बार अनुराग को उठानी की कोशिश कर रही थी पर वो उठ नहीं रहा था दर्मिका पूरी तरह काली पर्चाई के रूप में बदल जाती है उसके चेहरे पर बस उसकी दो आँखे नजर आ रही थी और काले बदन के अलावा और कुछ नजर नहीं आ रहा था चित्रा रोते-रोते अनुराग को उठाई रही थी कि तबी दर्मिका बोल पड़ती है ये नहीं उठने वाला चित्रा तेरा याशिक तो बड़ा डर पोक निकला बताओ मेरा असली रूप देख कर ही डर गया चित्रा डरते रहती है वो दर्मिका से पलट कर कुछ नहीं कहती है दर्मिका अनुराग को गुस्से के साथ घूरते हुए कहती है इसने मुझसे मेरा शिकार छीनने की कोशिश की है तुझे मुझसे बचाने की कोशिश की है और जो दर्मिका की शिकार को उससे छीनता है, दर्मिका खुद उसे अपना शिकार बना लेती है, अब मैं इसे अपना शिकार बनाऊंगी, पहले इसका यौवन लूँगी, फिर इसकी चान इतना केकर दर्मिका डरावनी आवाज में हसने लग जाती है चित्रा तुरंत दर्मिका से बोल पड़ती है नहीं नहीं दर्मिका ऐसा मत करो मेरे अनुराग जी को कुछ मत करो चाहे तो तुम मेरा योवन और मेरी चान लेलू पर मेरे अनुराग जी को छोड़ दो दर्मिका चित्रा को एक टक देखते हुए कहती है लोंगी, तेरे भी चान लोंगी, तुझे थोड़ी चोड़ने वाली हुँ मैं पर पहले इसका नंबर है, ये मेरे खिलाव गया है और जो दर्मिका की खिलाव जाता है वो पहले मरता है इतना कहकर दर्मिका अपने हाथ आगे बढ़ाने लग जाती है उसी वक्त चित्रा जैसे तैसे हिम्मत करके अपने पैरों पर खड़ी होती है और दर्मिका की काले पड़े हुए हाथ को पकड़ लेती है जैसे ही चित्रा दर्मिका का हाथ पकड़ती है दर्मिका गुस्से के साथ चित्रा से कहती है तू, तू मुझे रोकेगी, तेरी इतनी हिम्मत चित्रा रोते हुए कहती है मेरे अनुराग जी को छोड़ दो इने कुछ मत करो चाहे तुम मेरी जान ले लो दर्मी का चित्रा को एक टक देखते हुए कहती है मैंने कहा न तुछ से लूँगी तेरी जान भी लूँगी पर तेरे इस प्रेमी को मारने के बाद आज से सालों पहले मेरी आखों के सामने मेरे परेमी को भी मारा गया था और आज तेरे सामने मैं तेरे परेमी को मारूँगी आखिर तुझे भी तो पता चले मैं इतने सालों से किस दर्द को भोग रही हूँ वैसे भी एक औरत का दर्द एक औरत ही तो समझ सकती है ना, तो तुझे भी मेरा दर्द समझ नहीं होगा। चित्रा रोते हुए नामें अपना सिर हिलाते हुए कहती है। नहीं ऐसा मत करो, मत करो ऐसा, छोड़ तो मेरे अनुराग जी को। दर्मिका चित्रा की एक नहीं सुनती है, वो अपने हाथ की पकड़ चित्रा के हाथ में से छुड़ाने लग जाती है, पर चित्रा भी कसकर दर्मिका का हाथ पकड़े रहती है। उसने सोच लिया था कि चाहे कुछ भी हो जाए, वो दर्मिका को अनुराग को मारने नहीं देगी, उसे बचा कर रहेगी, चाहे उसके लिए उसे खुद को क्यों न मारना पड़े। कर आए, कि मामुली से इंसान मुझे कैसे रोक रहे है, आज से पहले किसी को मारने के लिए मुझे इतनी मशकत कभी नहीं करनी पड़ी। चित्रा ने सोच लिया था चाहे कुछ भी हो जाये वो दर्मिका का हाथ नहीं छोड़ने वाली थी। दर्मिका और चित्रा के बीच हाथापाई शुरू हो जाती है। उसी हाथा पाई में दर्मिका अपनी पूरी जान लगा कर अपने हाथ से चित्रा को पीछे की तरफ धक्का देती है, जिसकारण चित्रा अपना बैलन्स संभाल नहीं पाती और वो गुलाटी खाते हुए पेट के बल जमीन पर गिर जाती है। जब चित्रा जमीन पर गिरती ह तो उसकी चोटी जिसका उसने जोडा बनाया हुआ था वो खुल जाती है। उसी वक्त तेज हवाई चलने लग जाती है। आसपास का मंजर बदलने लग जाता है। दर्मिका भी समझ नहीं पा रही थी कि उसके आसपास आखिर हो क्या रहा था। ये सब तो उसने अपनी श चोटी पर पड़ती है तो उसकी आखे खुली की खुली रह जाती है। एक पल के लिए तो उसे भी अपनी आखों पर यकीर नहीं हो रहा था। चित्रा की चोटी देख कर दर्मिका के मूझ से खुद बखुद निकल जाता है। डायन! चित्रा तुरंत खड़ी होती है और अपने दोनों हाथ जोडते हुए कहती है, प्लीज मेरे अनुराग को छोड़तो, अगर तुम्हें जान चाहिए तो मेरी लेलो पर अनुराग जी की जान बख्षतो, दर्मिका चित्रा के सवालों का कुछ जवाब नहीं देती है, वो एक टक नजर से उसकी आँख के अंदर द जाती है, वो समझ जाती है कि दर्मिका को उसकी सच्चाई के बारे में पता चल गया था, पर फिर भी वो अंजान बनते हुए, नामें अपना सेर हिलाते हुए, डर के साथ कहती है, नहीं, मैं डायन नहीं हूँ, दर्मिका अपनी बात पर अड़े रहते हुए कहती है, जू दर्मिका चित्रा को घूटते हुए कहती है, डायन होकर भी तू शिकार नहीं करती है, इन इंसानों के साथ रहती है, चित्रा नम आखों के साथ कहती है, जिस प्यार को तुम से चीना क्या उसी वज़ा से तुम लोगों से उनकी जान और यौवन चीनती हो न, तो मैं उस प्य यार को पाने के लिए इन सबसे दूर रहती हूँ, इंसान बनकर इंसानों के साथ। चित्रा लंबी आह भरते हुए कहती है। प्लीज, प्लीज मेरे अनुराग जी को चोड़ दो, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, मैं सब कुछ खो चुगी हूँ, अब मैं अनुराग जी को भी नहीं खोना चाती हूँ, उनके बिना मेरी जिंदगी मौत है। दर्मी का मनी मन सोचने लग जाती है। प्लीज, अनुराग जी को चोड़ दो, जाने दो उन्हें, जाने दूगी, सरूर जाने दूगी, और सिर्फ तेरे प्रेमी को इनई बलकि तुझे भी जाने दूगी, आगर तो एक डायन जो है। जब चित्रा दर्मी का के मुझे ये बात सुनती है, तो उसके चहरे पर एक चमक आ जाती है। दर्मी का अपनी बात पूरी करते हुए कहती है, मैं तुझे और तेरे प्रेमी को जाने दूगी, पर उसके बदले तुझे कुछ देना होगा। चित्रा दर्मी का को एक डग देखते हुए कहती है, क्या चाहिए तुम्हें, तुम्हें जो चाहिए मैं सब कुछ देने के लिए तैयार हूँ, बस तुम बोलो दर्मी का। इन सदियों से है पुराने, ये है यक्षिनी के कहाने, यक्षिनी एक आग है, यक्षिनी तेरा ख्वाब है।